Good morning all of you, स्वागत है आप सभी का GyanXp के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। सात बज गए और मैं लेकर आ गई हूँ आपकी Current Affairs की क्लास। ये क्लास आपके हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। मैं जो भी महत्वपूर्ण घटनाएँ Current Affairs की होती हैं उनको एज अ क्वेश्चन फॉर्म आपके लिए लाती हूँ। तो बिना किसी देरी के हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में अमेरिका की कौन सी बैंक खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है? अमेरिका की वो कौन सी बैंक है जिसने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है? दिवालिया का मतलब होता है कि एक तरह से कंगाल घोषित कर दिया कि उसके पास कुछ है ही नहीं, मतलब एक तरह से वो क्या हो गई है, दिवालिया हो गई है, कंगाल हो चुकी है, अब कुछ नहीं किया जा सकता है। तो किस बैंक ने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया है? Wells Fargo, Silicon Valley Bank, JP Morgan Chase, Bank of America. तो अमेरिका की एक बैंक है जिसका नाम है सिलिकॉन वैली बैंक। इस बैंक ने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है। देखिए, सिलिकॉन वैली बैंक है जो अमेरिका की, उसने उसने खुद को दिवालिया घोषित किया है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका की सोलहवां सबसे बड़ा बैंक था। काफी बड़ी बात है, जो अमेरिका की सोलहवीं सबसे बड़ी बैंक थी उसने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है, तो एक काफी बड़ा लॉस है। यह bank holding company S V B financing group की सहायक कंपनी थी। सिलिकॉन वैली बैंक जो है इसकी स्थापना कब हुई थी, जो दिवालिया हो गई है? इसकी स्थापना हुई थी बैंक ऑफ अमेरिका के पूर्व एमडी बिल बिगर स्टाफ और रॉबर्ट मेटेरिस ने की थी। इन दोनों ने मिल करके इस बैंक की स्थापना की थी, जो कि अब दिवालिया हो गई है। सिलिकॉन वैली बैंक के पतन का असर जो है भारत सहित पूरी दुनिया पर पड़ा है। क्यों? क्योंकि ये बहुत बड़ी बैंक थी और हर देश का पैसा जब आ, काफी बड़े लेवल पे बैंक होती है ना, तो फॉरेन के भी काफी पैसा उसमें आता है। जैसे भारत के कई लोग बाहर जॉब वगैरह कर रहे हैं ना, तो वो भारत भारत में पैसे भेजते हैं, तो जो बड़ी बड़ी बैंक है वो उसका संचालन करती हैं। तो इसका असर भारत सहित पूरी दुनिया पर पड़ा हुआ है, पूरी दुनिया के आर्थिक बाजार पर पड़ा हुआ है। यूरोप के सबसे बड़े बैंक कौन सा है? यूरोप का सबसे बड़ा बैंक एच एस बीसी ने बंद हो चुके सिलिकॉन वैली बैंक की यूके की इकाई की अधिग्रहण कर लिया है। मतलब जो ब्रिटेन में इसकी इस बैंक की ब्रांच थी, सिलिकॉन वैली बैंक की जो ब्रांच यूके में थी, ब्रिटेन में थी, वहां पर एक बैंक है जिसका क्या नाम है, एच एस बी सी, उसने अधिग्रहण कर लिया है वहां की शाखा का।
अगला क्वेश्चन है कि पंचानवे ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी में किस मूवी के सॉन्ग को ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी का अवार्ड मिला है? ऑस्कर अवार्ड आपके क्या हो चुके हैं, अनाउंस हो चुके हैं, तो उसमें ऑस्कर आप लोग देखते होंगे, ऑस्कर अवार्ड पूरे एक तरह से विश्व लेवल पर काफी बड़ा अवार्ड होता है, जो फिल्मों में, फिल्मों के जो गाने हैं, इन सब के लिए दिया जाता है। तो जो किस मूवी के सॉन्ग को ऑस्कर में इस बार अवार्ड दिया गया है ओरिजिनल सॉन्ग का, मतलब वो कोई रीमेक नहीं है, वो खुद पहली बार सॉन्ग आया है। बहुत सारे ऐसे सॉन्ग आप लोग आजकल देखते होंगे, सीक्वल बन गया, रीमेक बन गया, किसी पुराने सॉन्ग को उठाया और उसी को क्या कर दिया, कुछ बहुत ज्यादा हाई म्यूजिक लगा करके उसको फिर से गा दिया, वो नहीं, ओरिजिनल सॉन्ग में किसको अवार्ड मिला है? Everything everywhere all at once को, द वेल को, ट्रिपल आर को, द एलिफेंट विस्पर्स को। तो triple R movie, triple R जो आई थी अभी, इसका जो एक सॉन्ग था नाटू नाटू, जिन लोगों ने मूवी देखी होगी उन्हें पता होगा, नाटू नाटू जो सॉन्ग है इसको मिला है अवार्ड ओरिजिनल सॉन्ग की कैटेगरी में ऑस्कर अवार्ड। काफी बड़ी बात होती है, जैसे यहाँ पर भारत में बॉलीवुड है, वैसे अमेरिका में जो हॉलीवुड है लॉस एंजल्स में, वहां पर ये ऑस्कर अवार्ड दिए जाते हैं। पूरे विश्व में जितनी भी देश में मूवीज बनती हैं, गाने बनते हैं ना, उनकी जो सबसे बेस्ट होता है उनमें, उनको ये ऑस्कर अवार्ड दिया जाता है पूरे वर्ल्ड लेवल पर। तो काफी बड़ी बात है कि ट्रिपल आर के गाने नाटू नाटू को ओरिजिनल सॉन्ग की कैटेगरी में ये अवार्ड मिला है। देखिए कौन से नंबर का ये ऑस्कर अवार्ड था, पंचानवे नंबर का। इस सेरेमनी में ब्लॉकबस्टर फिल्म ट्रिपल आर का सुपरहिट सॉन्ग नाटू नाटू, इसको मिला है ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में ऑस्कर अवार्ड। भारत की डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म कौन सी है? द एलिफेंट विस्पर्स ने इतिहास रचते हुए बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का ऑस्कर जीत लिया है। तो ये भी काफी बड़ी बात है कि भारत की एक डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म ने अवार्ड जीता है इसमें, द एलिफेंट विस्पर्स। इसका नाम आप लोग याद रखिएगा। द एलिफेंट विस्पर्स का निर्देशन किसने किया है? कार्तिकी गोंसाल्विस ने किया है। कार्तिकी गोंसाल्विस ने किया है द एलिफेंट विस्पर्स का निर्देशन, डायरेक्टर है ये। गौरतलब है कि पंचानवे ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी का आयोजन कहाँ पर हुआ है? लॉस एंजल्स हुआ है। जैसे भारत में बॉलीवुड है, वैसे ही लॉस एंजल्स कहाँ है? वो अमेरिका का हॉलीवुड है। भारत में मुंबई, वैसे ही शहर है एक लॉस एंजल्स अमेरिका में। अगला क्वेश्चन है कि ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? किसे मिला है बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड ऑस्कर अवार्ड में? देख लेते हैं, Michelle Yeoh, Jennifer Lawrence, Anne Hathaway, Emma Watson. तो ये मिला है मिशेल यो को मिला है बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड ऑस्कर में।
देख लेते हैं और किस किस को मिला है। देखिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड तो इनको मिल गया, मिशेल यो को मिल गया है। किस लिए मिला है इनको, किस मूवी में इन्होंने काम किया था? Everything everywhere all at once. इस मूवी के लिए इन्होंने जीता है बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड। मिशेल यो ने इस मूवी में काम किया था, इतना अच्छा काम किया था कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिल गया। इनका जन्म कहाँ हुआ है? मलेशिया में जन्मी, यानी मिशेल यो का जन्म मलेशिया में हुआ है। यो जो है मिशेल यो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर जीतने वाली दक्षिण पूर्व एशियाई मूल की पहली एक्ट्रेस बन गई है। इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि ये पहली बार कोई दक्षिण पूर्व एशिया का कोई एक्ट्रेस जो ऑस्कर अवार्ड जिसको मिला है, दक्षिण पूर्व एशिया मूल की पहली ऐसी एक्ट्रेस है मिशेल यो जिनको ऑस्कर अवार्ड मिला है। साथ ही इस फिल्म के लिए ह्यू क्वान को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला है। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर ऑस्कर में जिस किसको दिया गया है? ह्यू क्वान, जो इनके साथ इन्होंने ये मूवी में काम किया था। पंचानवे ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट एक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट, ज्यादातर क्या पूछा जाता है, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला, बेस्ट एक्टर कौन बना या बेस्ट डायरेक्टर कौन हुआ। तो बेस्ट एक्टर का नाम देख लीजिए कौन है, Brendan Fraser. Brendan Fraser best actor हैं और मिशेल यो बेस्ट एक्ट्रेस हैं। जो ब्रेंडन फ्रेजर हैं जिनको बे, बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है, देखते हैं किस लिए मिला है इनको। इनको मिला है इनकी ये film the whale. The whale film में इन्होंने काम किया था, इसलिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड इनको दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा किसको क्या अवार्ड मिला है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा केंद्रीय मंत्रालय स्वदेश दर्शन 2.0 कार्यक्रम लागू करता है? तो कौन सा मंत्रालय लागू करता है? पर्यटन मंत्रालय, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय, गृह मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय। कौन लागू करता है इस योजना को? अब नाम से ही आप सबको पता चल रहा होगा, स्वदेश दर्शन, अपने देश का दर्शन करो, मतलब अपने देश में जो अच्छी अच्छी जगहें हैं वहां पर घूमो। तो ये योजना है कि भारत के कुछ शहरों को चुना गया है और उनको थीम बेस पर डेवलप किया जाएगा, जैसे कि अयोध्या वगैरह जो चूज किए गए हैं शहर, अब इसमें राम दर्शन, अब हर जगह का क्या क्या है, द्वारिका कृष्ण जी का चूज कर लिया गया कि वहां पे कृष्ण दर्शन होगा। तो इस तरह डेवलप किए जा रहे हैं भारत में शहर पर्यटन के लिए, घूमने के लिए, टूरिज्म के लिए। तो कौन सा मंत्रालय होगा? पर्यटन मंत्रालय होगा। स्वदेश दर्शन योजना जो है ये पर्यटन मंत्रालय की पहले देख लेते हैं। स्वदेश दर्शन 2.0। अब देखिए ये 2.0 यानी पहला वर्जन आ चुका है, यानी पहले भी लागू हो चुकी है, अब इसका सेकंड वर्जन है, दूसरा चरण है इस योजना का। तो ये जो दूसरा चरण है, ये जो कार्यक्रम है स्वदेश दर्शन योजना का ही क्या है, संशोधित संस्करण है। यानी पहले आई थी स्वदेश दर्शन योजना, कुछ शहरों को डेवलप किया गया, फिर स्वदेश दर्शन 2.0 कार्यक्रम आया, इसमें और ज्यादा डेवलप किया गया पर्यटन की दृष्टि से।
इसे पूरे भारत में थीम आधारित पर्यटक सर्किट बनाने के लिए केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया जाएगा। एक थीम आधारित बनाई जाएगी। अगर मान लीजिए गौतम बुद्ध पर आधारित पर्यटन डेवलप करना हो तो क्या करेंगे उनका जहाँ पर पहले बोध गया में उनको ज्ञान प्राप्त हुआ, फिर उनका जो जहाँ पर उनका जन्म हुआ था, फिर जहाँ जहाँ उन्होंने यात्रा की, वाराणसी में उन्होंने अपना क्या किया, प्रवचन दिया था, तो ये सब सर्किट को जोड़ दिया जाएगा कि यहाँ पैदा हुए, फिर यहाँ पर इनको ज्ञान प्राप्त हुआ, यहाँ पर इनको इन्होंने ये अपना प्रवचन दिया, फिर यहाँ पर इनकी मृत्यु हो गई। तो उन सारे शहरों को जहां जहां वो गए थे उन सभी को क्या किया जाएगा, एक सर्किट के रूप में जोड़ करके डेवलप किया जाएगा। अगर कोई घूमने आए गौतम बुद्ध जी के बारे में पता करे तो शुरू से जन्म से लेकर मृत्यु तक उनके जीवन की जो भी घटनाएं हैं, किन किन शहरों में होकर गुजरे हैं, उन सबको डेवलप किया जाएगा। तो बौद्ध सर्किट हो जाएगा वो, ऐसे महावीर सर्किट हो जाएगा, राम सर्किट हो जाएगा, कृष्ण जी का सर, अपना सर्किट डेवलप कर दिया जाएगा। स्वदेश दर्शन 2.0 कार्यक्रम के तहत 15 राज्यों और 30 शहरों को स्थायी और जिम्मेदार शहरों स्थलों के रूप में विकसित किया जाएगा। देखिए 15 राज्यों के 30 शहरों को डेवलप किया जा रहा है इस योजना के तहत, ध्यान रखिएगा, विकसित किया जाएगा। इनमें गुजरात में द्वारका, जो मैं आपको बता रही थी, गुजरात में द्वारका और धौलावीरा, तो गुजरात के दो शहर डेवलप किए जाएंगे इसके तहत, द्वारका और धौलावीरा। गोवा में कोलवा और पोरवोरिम, बिहार में नालंदा और गया को डेवलप किया जाएगा इस योजना के तहत। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के राज्यपाल ने राज्य मंत्रिमंडल द्वारा पारित ऑनलाइन जुआ निषेध विधेयक को लौटा दिया है? क्वेश्चन समझिएगा, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा पॉलिटी से भी रिलेटेड है कि किस राज्य के राज्यपाल ने, एक राज्य है वहां के राज्यपाल ने क्या किया है, एक विधेयक को लौटा दिया है। मैंने पॉलिटी में पढ़ाया था आपको कि राज्यपाल के पास और राष्ट्रपति के पास ये शक्ति होती है, अगर संसद, मान लीजिए लोकसभा राज्यसभा किसी विधेयक को पारित करके अगर राष्ट्रपति के पास भेजते हैं तो राष्ट्रपति उसको वापस कर सकता है। वैसे ही राज्यों में अगर विधानमंडल यानी कि विधानसभा या विधान परिषद किसी विधेयक को पारित करके राज्यपाल के पास भेजती है तो राज्यपाल चाहे तो उसे लौटा सकता है। तो वैसा ही हुआ है एक राज्य में कि एक विधेयक भेजा गया विधानमंडल से पारित करके और राज्यपाल ने उसको क्या कर दिया, वापस कर दिया। अब देखिए यहाँ पर नियम ये है, पहले तो था कि वो वापस कर देगा कोई बात नहीं, लेकिन अब उसके बाद एक संशोधन करके जोड़ा गया कि एक बार ही लौटा सकता है, राष्ट्रपति भी केवल एक बार ही किसी विधेयक को लौटा सकता है। अगर दोबारा वो विधेयक पारित होके आएगा तो राष्ट्रपति को साइन करना पड़ेगा। उसी तरह से राज्यों में राज्यपाल एक बार तो विधेयक को लौटा सकते हैं, लेकिन अगर दोबारा वो विधेयक पारित होकर विधानमंडल से आ गया तो राज्यपाल दोबारा उसे नहीं लौटा सकते, यानी सहमति दोबारा तो देनी ही पड़ेगी।
तो समझिएगा, एक विधेयक को राज्यपाल ने लौटा दिया है कहाँ पर? तमिलनाडु में। तमिलनाडु का एक विधेयक था ऑनलाइन जुआ निषेध। मतलब जो ऑनलाइन जुआ के आजकल देखते होंगे खुलेआम ऑनलाइन बेट लग रही, शर्तें लग रही, सट्टेबाजी हो रही है ना, ऑनलाइन जुआ चल रहा है। तो अब जैसे रमी करके शायद बहुत सारा आता है, आप लोग देखते होंगे पहले बचपन में क्या होता था, दिवाली वगैरह में अक्सर अगर कहीं पर जुआ वगैरह कोई खेल रहा होता है, पुलिस आ जाती थी, सब लोग बहुत तेज भागते थे। मतलब एक क्राइम था ना, तभी तो सब लोग पुलिस को देख के भागते थे जो लोग जुआ खेल रहे होते थे। लेकिन आजकल क्या हो गया है, आप ऑनलाइन जुआ खेलिए और खुलेआम खेलिए, कोई दिक्कत ही नहीं। आप बहुत सारे गेम्स के नाम पर जुआ आ गए हैं, जैसे कि रमी वगैरह करके कई गेम है ना, उसमें पैसे भी लगाए, वो लोग खुद पैसे पहले आपको देते हैं, फिर क्या है आप खुद पैसे लगाते जाते लत लग जाती है। तो ऑनलाइन जो जुआ खेले जाते हैं, ऐसे कुछ गेम्स हैं, ऐसे जो ऐप हैं, उनको रोकने के लिए ऑनलाइन जुआ निषेध यानी रोकने के लिए एक विधेयक तमिलनाडु सरकार ने पेश किया था, पारित भी हो गया था, उसके बाद राज्यपाल के पास भेजा था। फिर राज्यपाल ने तमिलनाडु के मना कर दिया, बोले कि आपके पास तो अधिकार ही नहीं इस बारे में कानून बनाने का, तो ये तो हम नहीं इस पर साइन कर सकते। तो फिर वहां की सरकार ने, तमिलनाडु की सरकार ने क्या किया कि हम दोबारा पारित करके भेजेंगे, तब तो आपको साइन करना ही पड़ेगा, क्योंकि राज्यपाल के पास केवल एक बार वापस करने का अधिकार है। तो देख लेते हैं कि ये क्या मैटर है। देखिए ये मैटर यही है कि राज्यपाल कौन है तमिलनाडु के, आर एन रवि। इन्होंने क्या किया, विधानसभा द्वारा पारित तमिलनाडु ऑनलाइन जुआ निषेध जो विधेयक था, ऑनलाइन खेलों के विनियमन विधेयक को राज्य सरकार को लौटा दिया। जो ऑनलाइन जो खेल थे उनसे रेगुलेशन से रिलेटेड, ऑनलाइन जुआ को बंद करने से रिलेटेड जो कानून थे वो वाला विधेयक सर, क्या किया, लौटा दिया, सरकार को वापस कर दिया। और यह कहा गया कि सदन के पास इसे बनाने का विधायी क्षमता नहीं है। राज्यपाल ने क्या कहकर वापस कर दिया कि जो सरकार है तमिलनाडु की, जो विधानसभा है, उसके पास ये अधिकार नहीं है कि वो इस मैटर पे कानून बना सके। फिर राज्य कैबिनेट ने क्या किया, जो वहां की मंत्री परिषद है तमिलनाडु की, उसने कहा कि हम बिल को फिर से पेश करने का फैसला किया है कि हम बिल को फिर से विधानसभा में पेश करेंगे और अगर पारित हो गया तो राज्यपाल को तो सहमति देनी ही पड़ेगी। क्या होगा, तमिलनाडु में ऑनलाइन जुए पर प्रतिबंध लगाने का इरादा रखता है ये बिल। और फिर क्या होगा, अनुच्छेद 200 याद रखिएगा, ये कौन कहता है, अनुच्छेद 200 क्या कहता है कि यदि कोई विधेयक सदन द्वारा दूसरी बार बिना किसी संशोधन के या संशोधन के साथ पारित किया जाता है तो राज्यपाल को तो सहमति देनी ही पड़ेगी, राज्यपाल रोक नहीं सकता, राज्यपाल रोक नहीं सकता, उसको सहमति देनी ही पड़ेगी अगर दूसरी बार कोई विधेयक अगर पारित होकर विधानसभा से जाता है राज्यपाल के पास। ओके, तो ये थोड़ा सा पॉलिटी से रिलेटेड भी Current Affairs था, तो मैंने आपको डिटेल में समझा दिया।
अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने national platform for disaster risk reduction के तीसरे सत्र की मेजबानी की? कोई क्या क्वेश्चन है कि किस देश ने मेजबानी की है, किसकी? National platform for disaster risk reduction. अब नाम से ही लग रहा है डिजास्टर, यानी आपदाएँ जो होती हैं, आपदाओं के रिस्क को कम करने के लिए जो बैठक हुई है उसकी मेजबानी की है अपने प्यारे भारत ने। इसीलिए ये न्यूज इंपॉर्टेंट हो जाती है। जब भारत किसी भी बैठक की अध्यक्षता करता है तो वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। देखते हैं इसके बारे में डिटेल से। देखिए भारत ने कहाँ पर, नई दिल्ली में बैठक की है। किसकी बैठक की है? National platform for disaster risk reduction NPDRR के तीसरे सत्र की मेजबानी की है। अब देखिए इसमें बैठक में क्या हुआ कि 1200 से ज्यादा विषय विशेषज्ञ, यानी जो बैठक हुई है काफी बड़े लेवल पे हुई है और बहुत ही ज्यादा विशेषज्ञ ने इनमें भाग लिया है। बारह से बारह सौ से ज्यादा विषय विशेषज्ञ, चिकित्सक, शिक्षाविदों और प्रतिनिधियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सेंडाई फ्रेमवर्क द्वारा दिए गए आपदा जोखिम न्यूनीकरण पर 10 बिंदु एजेंडे के आधार पर आपदा जोखिम में कमी पर विभिन्न क्रॉस कटिंग मुद्दों पर विचार विमर्श किया। मतलब इन लोगों ने बैठकर जो मीटिंग की उसमें क्या-क्या बात की गई, जो आपदा से रिलेटेड जो भी मुद्दे हैं उनको सॉल्व करने के लिए बैठक की गई और 10 बिंदु एजेंडे, मतलब 10 पॉइंट रखे गए हैं कि जो आपदा से रिलेटेड जो रिस्क है उनको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, मुद्दों पर विचार विमर्श किया है। किसको? जोखिम न्यूनीकरण, यानी जो आपदा से जो जोखिम होता है उसको कम करने के लिए। देखिए जो सरकार बहुत सारे क्या करती है, गाइडलाइन जारी करती है। जैसे कि आप सभी को पता है तमिलनाडु में एक बार सुनामी आया था, बहुत भयंकर, काफी ज्यादा नुकसान हुआ था। एक गाइडलाइन होती है कि या नदी क्या करती है, जो नदी आप देखते होंगे बहुत सी नदी में अक्सर हर साल बाढ़ आती है और हर साल नुकसान होता है, खासकर बिहार में कोसी नदी से बहुत ज्यादा नुकसान हो जाता है। तो सरकार गाइडलाइन करती है, लेकिन क्या होता है लोग ना अतिक्रमण कर लेते हैं। जैसे कि नदी के किनारे, बहुत ज्यादा नदी के किनारे घर वगैरह नहीं बनाने चाहिए, या समुद्र तट जो है उसके किनारे कुछ गाइडलाइन है कि आपको कैसे घर बनाने चाहिए या कितनी दूर पर घर बनाने चाहिए। इस तरह की जो गाइडलाइन है वो जोखिमों को कम करती है। जापान में आप अक्सर देखते होंगे सबसे ज्यादा भूकंप जापान पे आते हैं क्योंकि वो रिंग ऑफ फायर पर बसा हुआ है। जापान जब आप ज्योग्राफी में पढ़ते होंगे रिंग ऑफ फायर, यानी कि जो प्रशांत महासागरीय जो पे, पेटी है उस पर जापान बसा हुआ है और बहुत ज्यादा भूकंप आता है, लेकिन नुकसान बहुत कम होता है। ऐसा क्यों कि इतने ज्यादा भूकंप आते हैं जापान में, नुकसान इसलिए कम होता है कि वहां के लोग ना गाइडलाइन फॉलो करते हैं। जैसे वहां पर जो मकान बनते हैं खासकर लकड़ियों के बनते हैं, ताकि भूकंप आए तो बहुत ज्यादा ना लोगों को नुकसान हो, किसी को लकड़ी गिर जाए तो कम नुकसान होगा ना, अगर छत गिर जाए।
तो कुछ गाइडलाइन होती हैं। तो यही सब मुद्दों पर डिस्कस किया गया है इस बैठक में। अगला क्वेश्चन है कि नासा के क्यूरियोसिटी रोवर ने हाल ही में किस ग्रह पर क्रिप्सकुलर किरणों को कैप्चर किया है? देखिएगा ध्यान से, क्रिप्सकुलर किरणों को कैप्चर किया गया है एक ग्रह पर। किसके द्वारा? नासा के क्यूरियोसिटी रोवर। रोवर आप लोग समझते हैं एक तरह से एक उपकरण होता है जिसको ग्रह पर छोड़े जाते, छोड़ा जाता है और वो क्या करता है, जैसे कि भारत ने चंद्रयान टू जब भेजा था तो एक रोवर भी साथ में गया था ना, वो क्या करता है उस पर कैमरा लगे होते हैं और वो घूम घूम कर फ़ोटो लेता है उस ग्रह पर। तो नासा का जो स्पेस की अमेरिका की स्पेस एजेंसी है नासा, उसका एक रोवर था क्यूरियोसिटी रोवर। इसने मंगल ग्रह पर क्या किया है, कुछ फ़ोटो खींची है। कैसी फ़ोटो खींची है? क्रिप्सकुलर किरणों की फ़ोटो खींची है। अभी मैं बताऊँगी आपको कि ये क्या है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? मंगल। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आ, इसमें राइट आंसर होगा मंगल, याद रखिएगा। अब देखिए मैं आपको बता रही हूँ, मंगल पर क्रिप्सकुलर किरणों की फ़ोटो खींची है। ये क्या होती है? ये जब आप देखते होंगे सूर्यास्त होता है या सूर्योदय होता है, उस समय प्रकाश बहुत हल्का हल्का होता है ना, डिम टाइप का होता है, ट्यूबलाइट टाइप का, बहुत हल्का प्रकाश होता है सूर्योदय के समय और सूर्यास्त के समय। उस समय की फ़ोटो खींच के भेजी है किसने? इस रोवर ने। इसको बोलते हैं क्रिप्सकुलर किरणें। देख लेते हैं इसके बारे में डिटेल से कि नासा के क्यूरियोसिटी रोवर ने क्या किया है, मंगल ग्रह पर क्रिप्सकुलर किरणें क्या होती हैं, सूर्योदय या सूर्यास्त के समय दिखने वाली जो किरणें होती हैं उनको कैप्चर किया है। और ये जो फ़ोटो भेजी गई है वो सूर्यास्त हो रहा था मंगल ग्रह पर, तब इस रोवर ने फ़ोटो खींचकर भेजी है। रोवर ने उस दृश्य को कैद किया जब सूर्य ने घनीभूत बादलों को रोशन कर दिया। देखिए घनीभूत बादलों को रोशन कर दिया, बादल थे और सूर्य की किरणें जब पड़ी ना तो वो बिखर गई, ऐसी फ़ोटो भेजा है रोवर ने। अगला क्वेश्चन है कि किसने गुवाहाटी में पहली सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन 20 बैठक की अध्यक्षता की? किसने? असम की राजधानी गुवाहाटी। अब असम की दिसपुर है राजधानी, लेकिन असम में ही एक जगह है, क्या नाम है उसका? गुवाहाटी। ठीक है, अब असम की राजधानी दिसपुर है, लेकिन ये कहाँ पर है? ये गुवाहाटी असम में एक शहर है। इस गुवाहाटी में पहली सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन 20 बैठक की अध्यक्षता किसने की है? सुमन बेरी ने, निर्मला सीतारमण ने, बी वी आर सुब्रमण्यम ने या गिरीश चंद्र मुर्मू ने? तो कैग है ये गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू क्या है? कैग है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। कल की क्लास में आप लोगों को मैं डिटेल से बताऊँगी कि कैग क्या होते हैं और महान्यायवादी क्या होते हैं, महाधिवक्ता क्या होते हैं, पॉलिटी की क्लास में चार बजे, ठीक है, तो आप लोग ज़रूर ध्यान से पढ़िएगा। देखिए गिरीश चंद्र मुर्मू।
जो है, ये क्या है? कैग है भारत में, ओके। इन्होंने क्या किया है? पहली सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन 20 बैठक की अध्यक्षता की है। देख लेते हैं ये क्या बैठक है और किस बारे में है। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, उन्होंने गुवाहाटी में पहली सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन 20 की बैठक की अध्यक्षता की है। इस बैठक की थीम क्या है, देखिए किस वजह से ये बैठक हुई है। ब्लू इकोनॉमी और रिस्पॉन्सिबल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस बैठक का थीम था। मतलब इस बैठक में चर्चा की गई है ब्लू इकोनॉमी पर और रिस्पॉन्सिबल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर। अब ब्लू इकोनॉमी समझ लीजिए। ब्लू इकोनॉमी होता है जैसे जो समुद्री संसाधन है, जलीय संसाधन है, उनसे रिलेटेड जो भी इनकम होती है, आर्थिक गतिविधि होती है, उसको बोलते हैं ब्लू इकोनॉमी। ठीक है, मान लीजिए एग्जांपल देती हूँ मैं आपको, जैसे समुद्र में मछलियां पाई जाती हैं, तालाब में मछलियां पाली जाती हैं, तो उन मछलियों को पकड़ कर मछुआरे बेचते हैं, उनसे क्या होता है, पैसे आते हैं। तो ये सब किसके अंतर्गत होता है? ब्लू इकोनॉमी के अंतर्गत। समझ गए? समुद्री चीजों से या जो जलीय संसाधन है उनसे जो आर्थिक गतिविधियां होती हैं उसको बोलते हैं ब्लू इकोनॉमी। और responsible artificial intelligence, artificial AI आप सभी को पता है आजकल बहुत ज्यादा यूज हो रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। वो जो कंप्यूटर होता है क्या करता है, अपना दिमाग यूज करके कंप्यूटर क्या करता है, कैलकुलेशन करके आपको फट से रिजल्ट दे देता है। तो ये होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इस पर बात की गई है। इस अवसर पर जो कैग है उन्होंने कहा है ये जो बैठक है इसका उद्देश्य क्या है, एक ऐसे पारिस्थितिकी तंत्र को एक साथ लाना जिसमें एस ए आई की सक्रिय भागीदारी हो। मतलब इस जो ये बैठक हुई है उसकी सक्रिय भागीदारी हो जो ब्लू इकोनॉमी के सतत विकास के लिए पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा दे। समझिएगा इस बात को। ब्लू इकोनॉमी जो है, ब्लू इकोनॉमी देखिए बहुत ही ज्यादा बड़े लेवल पर ब्लू इकोनॉमी वर्क करती है। जैसे कि जो आपके क्या कहते हैं पेट्रोल वगैरह निकाला जाता है, कैसे निकाला जाता है, समुद्र के जो किनारे सेल्फ होती है ना, उनको खोद करके गहराई में पाइप वगैरह डाला जाता है। बहुत सारी जो कंपनियां करती हैं पेट्रोल वगैरह कैसे निकाला जाता है, इसी से निकाल पेट्रोलियम निकाला जाता है, फिर उसका शोधन किया जाता है रिफाइनरी में, और उसके बाद आपको डीजल, पेट्रोल, वो कोयला, बहुत सारी चीजें मिलती हैं। कोयला तो खैर दबा हुआ रहता है, वो अलग चीज हो गई, लेकिन जो भी पेट्रोल डीजल वगैरह है ये सब ब्लू इकोनॉमी का ही हिस्सा है। इसके देखिए सतत विकास के लिए पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा देना है। और गौरतलब है कि भारत वर्ष 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। वो तो आप सभी को पता है, मैं कई दिन से बता रही हूँ कि भारत इस साल जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है, इसलिए भारत में बहुत सारी बैठकें हो रही हैं, कभी किसी शहर में कभी किसी शहर में, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही।
अगला क्वेश्चन कि हाल ही में prevention of money laundering act को किन उत्पादों को शामिल करने के लिए विस्तारित किया गया था? समझिएगा, एक एक्ट है प्रिवेंशन यानी रोकना, मनी लॉन्ड्रिंग, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है कि ब्लैक मनी को व्हाइट करना। कई लोग क्या करते हैं, जो काला धन होता है मतलब घूस वगैरह का पैसा क्या करते हैं, व्हाइट करते हैं। व्हाइट मतलब करते हैं जैसे दिखा दिया कि हमने तो दान कर दिया या ये तो हमने नंबर एक तरीके से कमाया है। अक्सर लोग ना एक झूठ मूठ की कंपनी खोल लेती है, ब्लैक मनी आता कहते हैं हमने तो ऐसे कमाया, हमने तो पॉजिटिव वे में कमाया है। तो ब्लैक मनी होता है मतलब यही मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब ब्लैक मनी को व्हाइट मनी करना, यानी गलत तरीके से कमाए पैसे को सही तरीके से दिखाना। मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट को किन उत्पादों को शामिल करने के लिए विस्तारित किया है? ये जो एक्ट था इसमें कुछ चीजें लिखी थी कि ये ये चीजें मनी लॉन्ड्रिंग कहलाएँगी। अब इसको विस्तारित किया गया है, बढ़ा दिया गया है। किस लिए बढ़ाया गया है? वर्चुअल डिजिटल संपत्ति को ऐड करने के लिए, आवासीय संपत्ति, कृषि संपत्ति या औद्योगिक संपत्ति। तो समझिएगा जो वर्चुअल डिजिटल संपत्ति है, अब इसको क्या कर लिया गया है, मनी लॉन्ड्रिंग में शामिल कर लिया गया है। वर्चुअल डिजिटल संपत्ति, अब इस पर भी नजर रखा जाएगा। वर्चुअल मतलब ये होता है ऑनलाइन जो भी पैसा आप लोग कमाते हैं उसको भी अब काउंट किया जाएगा। कई लोग क्या करते हैं, बहुत चालाक बनते हैं ना, वो लोग क्या करते हैं, शेयर मार्केट में पैसा लगा देते थे। क्या करते थे, शेयर मार्केट में लगा दिया, क्योंकि वो तो संपत्ति में काउंट नहीं होगा, वो तो वर्चुअल है, वो तो ऑनलाइन है। तो अब ऑनलाइन संपत्ति जो है उस पर भी नजर रखी जाएगी और देखा जाएगा ये पैसा गलत तरीके से तो नहीं आया है ऑनलाइन या वर्चुअली। देखिए, मनी लॉन्ड्रिंग रोकथाम अधिनियम 2002 भारतीय संसद द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए अधिनियमित किया गया था। भारत सरकार ने वर्चुअल डिजिटल संपत्तियों के विनिमय, हस्तांतरण और सुरक्षित रखने से जुड़े लेन देन को शामिल करने के लिए धन शोधन निवारण अधिनियम का विस्तार किया है। जो मैंने भी आपको बताया कि अब ऑनलाइन जो भी संपत्ति है उसको, उसकी मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के लिए इस विधेयक को विस्तारित किया गया है। अगला क्वेश्चन के हाल ही में हुआ मेरापी ज्वालामुखी विस्फोट। मेरापी ज्वालामुखी विस्फोट किस देश से संबंधित है? अब ये ज्वालामुखी विस्फोट किस देश में हुआ है? इंडोनेशिया में हुआ है। इंडोनेशिया में एक बहुत ही ज्यादा सक्रिय ज्वालामुखी है, क्या नाम है उसका? मेरापी ज्वालामुखी विस्फोट। और बहुत ज्यादा वहां पर इसमें विस्फोट होता रहता है, इसीलिए ये न्यूज चर्चा में है। अब देख लेते हैं हम इसके बारे में काफी डिटेल से। देखिए, ये जो मेरापी है ज्वालामुखी, इसको अग्नि पर्वत भी कहते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा प्रज्वलित होता रहता है, एक्टिव है। इंडोनेशिया में 120 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखियों में से सबसे अधिक सक्रिय है। तो क्या ये जो है मेरापी ज्वालामुखी इंडोनेशिया में सोचिए 120 से ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी है। काफ़ी बड़ी बात है कि इंडोनेशिया में बहुत ही ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी है। क्यों है? इतने ज़्यादा ज्वालामुखी क्यों है इंडोनेशिया में? अगर आप मैप उठा के देखेंगे ना, एटलस खोलेंगे तो आप पाएँगे कि जो इंडोनेशिया है वो रिंग ऑफ़ फायर पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? रिंग ऑफ़ फायर। देखिए, ये सब आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो बहुत जल्दी पढ़ेंगे आप ज्योग्राफी में कि रिंग ऑफ़ फायर पर इंडोनेशिया है, इसीलिए इतने ज़्यादा ज्वालामुखी है। जो भी देश रिंग ऑफ़ फायर पे होंगे ना, वहाँ पर ज्वालामुखी बहुत ज़्यादा होंगे। ये क्या है? रिंग ऑफ़ फायर में आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि जो प्रशांत महासागरी पेटी है, जो प्रशांत महासागर है, आप मैप पे देखेंगे, जो उसका किनारे किनारे का हिस्सा है ना प्रशांत महासागर का, वहाँ पर रिंग ऑफ़ फायर है। क्यों है ऐसा? क्योंकि प्रशांत महासागर का जो किनारा है ना, वो दो प्लेट वहाँ पर ज्वाइंट होती हैं। दो प्लेटें क्या करती हैं? वहाँ पर ज्वाइंट होती हैं। आप लोग ज्योग्राफी में पढ़े होंगे अगर प्लेट विवर्तनिकी, प्लेट टेक्टोनिक वगैरह, कि दो प्लेटें जब जुड़ती है ना, तो नीचे जाकर के पिघल करके मैग्मा बनता है, बेनी ऑफ़ जोन, वो मैग्मा फूट कर बाहर निकलता है, उसी को कहते हैं ज्वालामुखी। ओके, तो रिंग ऑफ़ फायर पे है इंडोनेशिया, इसीलिए वहाँ पर इतनी ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी है। और हाल ही में इसमें कई बार विस्फोट हुआ है, एक बार नहीं, मरापी में कई बार विस्फोट हो चुका है। इस ज्वालामुखी का जो उद्गार है 2911 मीटर तक होता है, काफ़ी बड़े लेवल पर उद्गार होता है। सोचिए 2911 मीटर तक उद्गार हो जाता है। इसके निम्न भाग में सघन वनस्पतियों के साथ खड़ी ढलाने हैं। वर्ष 2010 में इसके अंतिम बड़े विस्फोट में तीन लोग मारे गए थे और 20,000 से ज़्यादा ग्रामीण विस्थापित हुए थे। सोचिए जब इसमें 2010 में विस्फोट हुआ था ना मेरापी ज्वालामुखी में, तो तीन लोग मर गए थे, इतनी तेज़ी से उद्गार हुआ था और 20,000 लोगों को वहाँ पर विस्थापित करना पड़ा था, वहाँ से छोड़कर दूसरी जगह जाना पड़ा था। देखिए अब इंडोनेशिया के बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि 270 मिलियन वहाँ पर लोग हैं इंडोनेशिया में, 270 मिलियन की आबादी है इंडोनेशिया में। और कैसा है, एक द्वीप समूह है और भूकंप और ज्वालामुखी गतिविधियों के लिए बहुत ज़्यादा प्रवण है, यानी बहुत ज़्यादा आता है वहाँ पर ज्वालामुखी, क्योंकि यह अग्नि वलय रिंग ऑफ़ फायर, मैंने अभी बताया रिंग ऑफ़ फायर के पास स्थित है, इसलिए इतने ज़्यादा भूकंप आते हैं, जो प्रशांत महासागर के चारों ओर भूकंपी भ्रंश रेखाओं की श्रृंखला के आसपास एक घोड़े के नाल के आकार के रूप में है। यानी रिंग ऑफ़ फायर में इसकी डिज़ाइन देखिए इंडोनेशिया की ऐसे है ना, ऐसे आ, देखते होंगे सुमात्रा, जावा, बोर्नियो, ये सब द्वीप हैं इंडोनेशिया के।
जावा द्वीप के सबसे ऊँचे ज्वालामुखी सेमेरू पर्वत, इसमें देखिए दिसंबर 2021 में अभी विस्फोट हुआ था, तब 48 लोगों की मौत हो गई थी और 36 लोग लापता हो गए थे। यानी कि इंडोनेशिया में बहुत ज़्यादा विस्फोट होता है, ज्वालामुखी विस्फोट। अब देखिए आज की क्लास आपकी कंप्लीट हो गई है। अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर आप लोग कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि क्लास आपको कैसी लग रही है। अब देखिए हम रिवीजन करेंगे, तो कल की क्लास कराया था मैंने, उसका अभी हम फास्ट रिवीजन करेंगे ताकि आप लोगों को याद रहे। पहला क्वेश्चन था कि किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वच्छोत्सव महिलाओं के नेतृत्व में एक स्वच्छता अभियान शुरू किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय। इस मंत्रालय ने एक उत्सव चलाया, स्वच्छोत्सव, जो महिलाओं के नेतृत्व में चलाया गया एक स्वच्छता अभियान था। अगला क्वेश्चन है कि किस संस्था ने global green house gas monitoring infrastructure पेश किया? तो किस संस्था ने इंफ्रास्ट्रक्चर पे, देखो नाम से क्या लग रहा है, global green house gas monitoring, जो ग्रीन सॉरी ग्रीन हाउस जो गैसेज होती हैं, क्या होती हैं, जो बहुत ज़्यादा क्या करती है, तापमान को बढ़ा देती हैं। और कैसे निकलती है ग्रीन हाउस, खासकर प्रदूषण की वजह से पैदा होती है ग्रीन हाउस गैस। इनकी मॉनिटरिंग के लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर किसने पेश किया, W H O, W M O, I L O या यू एन डी पी? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डब्ल्यू एम ओ। मैंने आपको बताया था ये क्या है, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। ओके, तो इस संस्था ने क्या किया है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन था कि भोपाल में हाल ही में मध्य प्रदेश के किस पूर्व मुख्यमंत्री की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो मैंने बताया था कि इस समय एमपी में एक एमपी के जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं उनकी प्रतिमा का क्या किया गया है, अनावरण किया गया है। तो पूर्व मंत्री थे एक अर्जुन सिंह, इनकी प्रतिमा लगाई गई है मध्य प्रदेश में क्योंकि उन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे काम किए थे अपने कार्यकाल में। ओके, तो अगला क्वेश्चन है कि टेक महिंद्रा का नया एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? कौन बन गया है टेक महिंद्रा का नया एमडी और सीईओ? तो मैंने बताया था आपको मोहित जोशी बन गए हैं टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ। अगला क्वेश्चन था कि संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार हाल ही में महिलाओं के लिए दुनिया का सबसे दमनकारी देश कौन बन गया है? मतलब किस देश में महिलाओं को सबसे ज़्यादा दबाया जा रहा है, उनके मौलिक अधिकार तक छीन लिए गए हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अफ़गानिस्तान। मैंने आपको बताया था अफ़गानिस्तान में किसका शासन हो गया है, तालिबान का, और उसने महिलाओं के ऊपर बहुत सारी बाउंडेशन लगा दी है, इनफैक्ट उनसे शिक्षा का अधिकार तक छीन लिया है। ओके, अगला क्वेश्चन था कि भारत सरकार द्वारा अग्निवीरों को बीएसएफ में, बीएसएफ क्या है, जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, उसमें कितना प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? तो भारत सरकार कितना आरक्षण देगी बीएसएफ में किसको? अग्निवीरों को। तो अग्निवीरों को देगी भारत सरकार दस प्रतिशत आरक्षण बीएसएफ में, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि बंगलुरु मैसूर एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा क्या किया गया? बंगलुरु मैसूर एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किया गया। अगला क्वेश्चन है कि नामीबिया से आए आठ चीतों में से कितने चीतों को कूनो राष्ट्रीय उद्यान के जंगली क्षेत्र में छोड़ दिया गया है? आप सभी को पता है नामीबिया से आठ चीतों को लाया गया और साउथ अफ्रीका से बारह, टोटल इस समय कितने हैं? भारत में बीस चीते आ चुके हैं। उनमें से जो आठ चीते आए थे नामीबिया से, अब उनमें से दो चीतों को क्या किया गया है? उन दो चीतों को छोड़ दिया गया है जंगली क्षेत्र में कूनो नेशनल पार्क के, ताकि क्या करे वो वहाँ पर डेवलप कर सके, वहाँ पर एडजस्ट कर सके। देखिए तुरंत नहीं छोड़ा गया, क्योंकि अब तुरंत लाएँगे ना, अगर यहाँ छोड़ देंगे तो वो हो सकता है सरवाइव ना कर पाए। तो अब जा करके पचास दिनों बाद उनको छोड़ा गया है जंगली क्षेत्र में। तो नाम याद रखिएगा, दो चीते छोड़े, एक नर चीता है और एक मादा चीता है। जो नर चीता है उसका नाम क्या है? ओबन है, और जो मादा चीता है उसका नाम है आशा। तो आपके एग्जाम में हो सकता है इनसे नाम ही पूछ लिया जाए कि कूनो नेशनल पार्क में जो दो चीते छोड़े गए हैं उनके नाम क्या है? ओबन और आशा। अगला क्वेश्चन है कि एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? देखिए एलआईसी जो है उसका अंतरिम चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? सिद्धार्थ मोहंती को मैंने आपको बताया था। और याद रखिएगा ये परमानेंट चेयरमैन नहीं है एलआईसी के, ये अंतरिम चेयरमैन है। अंतरिम मतलब होता है कुछ समय के लिए, तब तक के लिए जब तक कि कोई नया चेयरमैन नहीं आ जाता है, तब तक के लिए बनाए गए हैं सिद्धार्थ मोहंती एलआईसी के चेयरमैन। अगला क्वेश्चन है कि पीएम मोदी ने विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन कहाँ किया है? बताइएगा आप लोग इसका आंसर। जी ये लास्ट क्वेश्चन है और इसका आंसर मैं आपके लिए छोड़ रही हूँ कि आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। मैं कल करवा चुकी हूँ ये क्वेश्चन, तो देखते हैं आप लोगों को कितना याद है। तो आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा कि मोदी जी ने दुनिया के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन भारत में किया है, भारत के किस राज्य में किया है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इन चारों में से वो कौन सा राज्य है जहां पर इसका उद्घाटन किया गया है। चलिए ठीक है, आज की क्लास आपकी कंप्लीट हो गई। आई होप आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर खूब कीजिएगा, क्योंकि हम भी चाहते हैं कि क्लास जो है, अगर इतनी मेहनत हम लोग कर रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक हमारी क्लास पहुंचे। और आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया लास्ट तक जुड़े रहने के लिए। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में। धन्यवाद।